नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं यश राज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं वर्ष 2024 के वार्षिक राशिफल को लेकर। वार्षिक राशिफल 2024 की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम मेष राशि से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि एवं लग्नों के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है उनका आने वाला वर्ष 2024, इस विषय में चर्चा करने को जा रहे हैं। इस वार्षिक राशिफल को आप अपनी चंद्र राशि या लग्न के आधार पर देख सकते हैं। आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे होते हैं वही आपकी चंद्र राशि या जन्म राशि के नाम से जानी जाती है और आपकी जन्म कुंडली जिस भी राशि से प्रारंभ होती है वो आपका लग्न होता है। यदि आप अपने लग्न एवं राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, इसके पहले भी मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि जो राशिफल होता है वो ग्रहों के गोचर पर निर्भर करता है। गोचर यानी कि वर्तमान समय में आकाश में ग्रहों की प्लेसमेंट, और गोचर मौसम की तरह होता है। यानी कि यदि आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशन अच्छी है, महादशा, अंतरदशा एवं प्रत्यंतर दशा अच्छी चल रही है, तो आपको गोचर का श्रेष्ठ परिणाम देखने में मिलता है। यदि आपकी जन्म कुंडली में दशाएं अच्छी नहीं चल रही हैं, आपका समय जन्म कुंडली के आधार पर ठीक नहीं चल रहा है, तो आपको गोचर का बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम देखने में नहीं मिलता। आप अपनी जन्म कुंडली को यदि प्रॉपरली अध्ययन कराना चाहते हैं व्यक्तिगत रूप से, तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के माध्यम से हमारे कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपकी जन्म कुंडली में महादशाएं, अंतरदशाएं, प्रत्यंतर दशाएं अच्छी चल रही हैं, आपका समय आपकी जन्म कुंडली की दशाओं के हिसाब से अच्छा चल रहा है, तो इस गोचर काल में या इस राशिफल में मैं जो चीज़ें अच्छी बता रहा हूँ वो बढ़ चढ़ करके आपके साथ में अच्छी होंगी, शुभ प्रभाव देने वाली होंगी। और जो मैं चीज़ें बुरी बता रहा हूँ वो बुरी चीज़ों के प्रभाव में काफ़ी हद तक कमी आपको देखने में मिलेगी। और यदि आपकी जन्म कुंडली की दशाएं अच्छी नहीं चल रही हैं या जन्म कुंडली की महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा के हिसाब से आपका समय ठीक नहीं चल रहा है, तो जो मैं शुभ प्रभाव इस गोचर, इस राशिफल में बताने जा रहा हूं आपके लग्न एवं राशि के आधार पर, उनके शुभ प्रभावों में कमी आएगी और जो मैं बुरे प्रभाव बताने जा रहा हूं वो बुरे प्रभाव आपको बढ़ चढ़ करके देखने में मिलेंगे। साथ ही साथ इस राशिफल के कार्यक्रम में अंत में किस तरह के उपाय उनको करना चाहिए जिससे जो परेशानियां हैं उसको कम किया जा सके और जो शुभ प्रभाव है उनमें वृद्धि की जा सके, उसकी भी चर्चा हम अंत में करेंगे। तो आप इस वीडियो के साथ में अंत तक जुड़े रहिए। यदि आप इस चैनल को देखते हैं और इस चैनल पर आने वाले कार्यक्रम आपको पसंद आते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों के साथ में शेयर करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किए जाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
आइए अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 क्या लेकर के आ रहा है। तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए यदि हम देखें तो देवगुरु बृहस्पति कोई कारक प्लैनेट नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि ये तीसरे और छठे भाव के स्वामी होते हैं। जनवरी 2024 से लेकर के मई 2024 तक देवगुरु बृहस्पति आपकी जन्म कुंडली या चंद्र कुंडली के सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। सप्तम भाव में बैठे हुए देवगुरु बृहस्पति जो है ये शनि की दृष्टि से दृष्ट हैं। फलस्वरूप सप्तम भाव में देवगुरु बृहस्पति का होना, पहली चीज तो सप्तमस्थ गुरु है, ये केंद्र में है, तो आपके व्यक्तित्व को तो भव्य बनाएंगे, नई चीजें आपको सीखने में मिल जाएंगी। षष्ठपति बने हुए देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव में संचरण करेंगे और शनि की दृष्टि से दृष्ट होंगे जनवरी से लेकर के मई मंथ तक। ये दाम्पत्य जीवन में परेशानियों को प्रदर्शित कर रहे हैं। साथ ही साथ यदि आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो पार्टनर के साथ में मतभेद को भी प्रदर्शित कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट जरूर दिखाई पड़ रहा है, परंतु गुरु की दृष्टि सप्तम भाव में बैठने के चलते लाभ भाव पर पड़ेगी पांचवी दृष्टि, लग्न पर पड़ेगी सातवीं दृष्टि और पराक्रम भाव पर पड़ेगी नौवीं दृष्टि, जो कि उनका खुद ही का घर है। तो जनवरी से लेकर के मई मंथ तक गुरु की दृष्टि लाभ भाव पर पड़ने के चलते लाभ के रास्ते आपके लिए बनेंगे। अब शनि की दृष्टि भी लाभ भाव पर है तो हो सकता है वो लाभ थोड़ा विलंबित हो, परंतु लाभ के रास्ते देवगुरु बृहस्पति का जो गोचर होगा जनवरी से मई मंथ तक, ये आपके लिए लेकर के आ रहा है। बड़े भाई बहनों से भी आपको सुख मिल सकता है। अम, कोई इच्छा आपके मन में जो रह गई थी उस इच्छा की पूर्ति होती हुई भी दिखाई देती है। गुरु की दृष्टि लग्न पर हो तो मैंने बताया धार्मिक कृत्यों में आपकी रुचि बढ़ जाती है, धर्म कर्म के प्रति आपका मन लगने लग जाता है, आपके व्यक्तित्व को गुरु भव्य बनाते हैं, समाज में लोग आपको सम्मान के साथ में देखते हैं। गुरु की दृष्टि जब पराक्रम भाव पर पड़ेगी और वो उन्हीं का घर है तो आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और उस पराक्रम का आपको श्रेष्ठ लाभ देखने में मिलेगा। तो सप्तम भाव में गुरु का गोचर जो हो रहा है जनवरी से लेकर के मई मंथ तक तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए, इसको ना मैं बहुत ज़्यादा अच्छा बोलूंगा ना मैं बहुत ज़्यादा बुरा बोलूंगा। ये आपका 50-50 की स्थिति बन रही है क्योंकि वो केंद्र में है और केंद्र में शुभ ग्रह का होना भी अच्छा माना जाएगा, उनकी दृष्टि से तो आपको लाभ मिल ही रहा है, तो इसको मैं अच्छा कहता हूँ। अब जब मई मंथ के बाद में गुरु का राशि परिवर्तन होगा और ये जाकर के अष्टम भाव में संचरण करेंगे। अब यहाँ पर समझने वाली बात है कि षष्ठेश का अष्टम में जाना तो विपरीत योग हो जाएगा। अब यदि आपकी जन्म कुंडली में शुक्र की स्थिति अच्छी है, कोई बुरा समय नहीं चल रहा है और गोचर में जब जब शुक्र की स्थिति अच्छी बनती है तब आपको इनका लाभ मिलेगा। अब अष्टम भाव में देवगुरु बृहस्पति का जब गोचर होगा मई मंथ के बाद में, तो भी आपकी गुप्त विद्याओं के प्रति धार्मिक कृत्यों में आपकी रुचि तब भी रहेगी, धार्मिक चीज़ों पर आपका व्यय होगा, धार्मिक यात्राएं भी होती हुई मई मंथ के बाद में दिखाई पड़ रही हैं। परंतु अष्टम भाव में जब गुरु का गोचर होता है, इसके चलते आपको पेट से संबंधित परेशानियां या आपका वजन एकाएक बढ़ने लग जाता है। तो इसमें आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि आप अपने खान पान पर नियंत्रण रखें, बहुत ज़्यादा जंक फूड खाने से बचिए और सात्विक आहार यदि आप लेते हैं तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा।
गुरु की दृष्टि जब वो अष्टम भाव में जाएंगे मई के बाद में, फर्स्ट मई से, तो उनकी दृष्टि बारहवें भाव पर पड़ेगी। बारहवें भाव पर गुरु की दृष्टि यदि पड़ जाए तो ऐसा व्यक्ति सद कार्यों में ही व्यय करता है, उसके व्यय कभी गलत दिशा में नहीं होते। धार्मिक कृत्यों पर उसका व्यय होता है, धार्मिक यात्राओं पर व्यय होता है। यदि आप किसी तीर्थ यात्रा पर जाना चाह रहे थे और बहुत दिन से नहीं जा पा रहे थे तो मई मंथ के बाद में आपके जाने के योग बनते हैं। गुरु की दृष्टि अष्टम भावस्थ देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जब धन भाव पर पड़ेगी तो यह आकस्मिक रूप से धन प्रदायक भी आपके लिए माना जाएगा। अकस्मात आपको कहीं से बड़ा धन लाभ भी हो सकता है। कुटुंबी जनों के साथ में अच्छे संबंधों को यह प्रदर्शित कर रहा है। जैसे ही गुरु का गोचर सप्तम भाव से हटकर के अष्टम पर जाएगा, कुछ हद तक दाम्पत्य जीवन से संबंधित परेशानियों में भी कमी आएगी। शनि की दृष्टि निसंदेह तब भी सप्तम पर रहेगी, लेकिन उसके बाद भी गुरु वहां से हटेंगे तो काफी हद तक जो परेशानियां थी दाम्पत्य जीवन में उसमें कमी आपको देखने मिलेगी। और अष्टम भावस्थ गुरु की दृष्टि जन्म कुंडली के चतुर्थ भाव पर पड़ने के चलते यदि आप अपने मकान को बनाना चाहते थे, सिंगल स्टोरी मकान को डबल स्टोरी करना चाहते थे, अपने मकान को ऊंचा करना चाहते थे, भूमि, भवन या वाहन से संबंधित कोई नई चीज़ की खरीदारी आप करना चाहते थे, तो वो मई मंथ के बाद में आप कर सकते हैं। उसके लिए गुरु गुरु का गोचर जो है वो आपके लिए काफ़ी हद तक फायदों को लेकर के आ रहा है। अब जो सावधानी रखनी है वो बस यही है कि बहुत ज़्यादा सत्य बोलने से बचिए। अब सत्य बोलना बुरा नहीं है, परंतु ऐसा सत्य कुछ मत बोलिएगा, स्पेशली मई मंथ के बाद में। वैसे तो शनि की दृष्टि भी आपकी कुंडली के द्वितीय पर पड़ रही है, जिस पर हम चर्चा करेंगे अभी। बहुत ज़्यादा अत्यधिक सत्य बोलने के चलते आपकी वाणी की वजह से लोग आपके शत्रु बन सकते हैं। चतुर्थ भाव पर गुरु की दृष्टि होगी, जिसकी वजह से आपके घर में जो भी कलह का वातावरण क्रिएट हो चुका था जनवरी से मई के बीच में, उसमें काफ़ी हद तक कमी आएगी। ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। उपाय की चर्चा जो है वो गुरु से संबंधित वो हम अंत में करेंगे। इसके बाद हम राहु और केतु के गोचर की चर्चा करते हैं। तो राहु आपकी जन्म कुंडली के षष्ठ भाव में और केतु बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं। राहु का षष्ठ भाव में जाना भी, जैसे दशम में अति विशिष्ट कारक, वैसे षष्ठ में भी राहु अति विशिष्ट कारक होते हैं और यहाँ पर ये बैठ करके शत्रु हंता योग का निर्माण करेंगे। ये आपके लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि आपकी वाणी की कड़वाहट की वजह से आपके अच्छे कई बार क्या होता है कि अच्छे कृत्य की वजह से भी हमारे शत्रु बनते हैं, सही करने से भी हमारे शत्रु शत्रु बनते हैं। तो वो शत्रुओं को ये राहु यहाँ बैठ करके अपने आप खत्म करने की तैयारी में है। तो ये प्रबल शत्रु हंता योग है। शत्रु होंगे बहुत, परंतु वो आपका कुछ कर नहीं पाएंगे। और यदि आप उनको माफ कर देते हैं, क्योंकि शनि की स्थिति ऐसी है, तो प्रकृति उनका बदला खुद ही ले लेगी या उनको जो जो उनको मिलना चाहिए अपने किए गए कार्यों का, वो फल अपने आप दे दिलवा दिया जाएगा। तो षष्ठ में राहु का गोचर तो बहुत अच्छा है। वो जातक जो सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत थे, वो जातक जो सरकारी नौकरी में थे और प्रमोशन का प्रयास कर रहे थे, प्रमोशन बहुत दिनों से आपका रुका हुआ था, तो ये वर्ष 2024 में राहु के गोचर काल के चलते आपको मिल सकता है।
स्पेशली मैं आपको कुछ मंथ बता देता हूँ। मिड अप्रैल से मिड सितंबर तक का मंथ जो है तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए सरकारी नौकरी दिलाने वाला, सरकार से लाभ मिलने की संभावनाओं को लेकर के आ रहा है। षष्ठ भावस्थ राहु की दृष्टि दशम स्थान पर पड़ने के चलते आपके कार्य क्षेत्र में लाभ ही मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। संभावनाएं हैं कि सीनियर अधिकारियों के साथ में, बॉस के साथ में थोड़े बहुत मतभेद हों, परंतु वो मतभेद जैसे ही गुरु का राशि परिवर्तन होता है तो गुरु की दृष्टि द्वितीय और चतुर्थ पर पड़ने लगेगी, तो वो भी चीज़ मैनेज हो जाएगी, उसमें भी कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। षष्ठस्थ राहु की दृष्टि द्वितीय भाव पर हो तो गलत खान पान पर आपके व्यय होते हैं, क्योंकि राहु की दृष्टि बारहवें भाव पर भी पड़ रही है। तो यदि आप मद्यपान एवं मांसाहार से दूरी बना करके रखते हैं, यदि आप इन सब चीज़ों को नहीं लेते तो कोई बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है। शनि और राहु की संयुक्त दृष्टि द्वितीय भाव पर हो तो व्यक्ति ये निकेन प्रकारेण अपनी बात को सिद्ध कर लेता है। तो मुझे कोई बहुत ज़्यादा परेशानी राहु के षष्ठस्थ होने से नहीं दिखती। राहु के षष्ठ भाव में होने के चलते आपको लाभ ही देखने में मिलेगा। पॉसिबिलिटी ये ज़रूर है कि कुछ भ्रामक रोग हो, नसों से संबंधित, कमर में नसों का खिंचाव महसूस होना, ये ज़रूर हो सकता है, लेकिन ये कोई बहुत ज़्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि राहु वहां पर बैठ करके रोग, रिपु और ऋण से आपका विच्छेद ही कराएंगे। बारहवें भाव में केतु का होना भी एक तरह से आपने सुना होगा मोक्ष प्रदायक या मोक्ष का योग बन जाता है। व्यक्ति धार्मिक होता है, धार्मिक कार्यों में उसका मन लगता है, तो वो भी अच्छा है। बारहवें का केतु से भी कोई बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है। ओवरऑल 2024 धर्म के मामले में आपके लिए अच्छा है, प्रमोशन इत्यादि को लेकर के आ रहा है। अब हम चर्चा करते हैं शनि की। तो शनि का गोचर पंचम भाव में है। अब तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों को वर्तमान समय में शनि की पनौती चल रही है। पंचम भाव का शनि का गोचर बहुत ज़्यादा अच्छा माना नहीं जाता, स्पेशली यदि हम साउथ इंडियन एस्ट्रोलॉजी की चर्चा करते हैं तो ये पंचम भाव में शनि के गोचर को बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं मानते। उसका कारण है पंचम भावस्थ शनि की दृष्टि सप्तम पर, लाभ पर और धन पर पड़ती है। तो सप्तम भाव पर जब शनि की दृष्टि पड़ती है तो दाम्पत्य जीवन में परेशानियां क्रिएट होने लगती हैं, घर का माहौल कलहपूर्ण होने लग जाता है। अब जब घर का माहौल कलहपूर्ण होता है, साथ ही साथ जब आप बाहर निकलते हैं तो लाभ भी आपका विलंबित होता है। जब लाभ विलंबित होता है तो धन भी संचित नहीं हो पाता, आपका संचित धन निकलने लग जाता है, जिस वजह से आप चिड़चिड़ाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, आपकी स्थिति खराब होने लगती है। परंतु हम चर्चा कर रहे हैं तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों की, जहां पर शनि पंचम भाव में स्वग्रही होकर के बैठे हुए हैं। केंद्र त्रिकोण राजयोग भी यहाँ पर मान्य होगा, क्योंकि चतुर्थपति होकर के पंचम भाव में स्वग्रही हैं। तो शिक्षा इत्यादि के क्षेत्र से तो ये ठीक है, आपको गूढ़ विद्याओं का यह ज्ञाता बनाएगा, गूढ़ विद्याओं में आपकी रुचि डेवलप होने वाली है, उसके लिए अच्छा है। किसी चीज़ पर आप रिसर्च कर रहे थे तो वो भी तुला लग्न में मेनली, हालांकि नहीं, लेकिन उसके बाद भी किसी चीज़ पर आप रिसर्च कर रहे थे, किसी चीज़ को खोज रहे थे, कुछ ऐसा काम आप कर रहे थे जहाँ पे आपको ज़रूरत होती है कि आप किसी नई चीज़ को लेकर के आएँ, या कोई एक नई टेक्नोलॉजी को कोई आपके द्वारा बनाया गया कुछ ऐसा एक सॉफ्टवेयर आईटी फील्ड से संबंधित जो भी है जिसको आप अपनी फील्ड में इंट्रोड्यूस करें, आप अपने ऑफिस में अपने कलीग्स के सामने, अपने सीनियर अथॉरिटीज़ के सामने उसको इंट्रोड्यूस करें, तो उसके लिए शनि का गोचर अच्छा दिखाई पड़ता है। व्यापारिक पार्टनर के साथ में मतभेद है, बाकी व्यापार में कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत शनि के गोचर से नहीं है। लाभ थोड़ा विलंबित हो सकता है, बड़े भाई बहनों के साथ में संबंध खराब हो सकते हैं, ये मेनली मई मंथ के बाद में ज़्यादा होगा, लेकिन उसके लिए भी मैं आपसे ये कहूँगा कि बहुत ज़्यादा आपको चिंता नहीं, आप तुला लग्न एवं तुला राशि के तो आप उस चीज़ को बैलेंस कर सकते हैं। द्वितीय भाव पर शनि की दृष्टि है तो आकस्मिक रूप से धन प्रदान तो ये करा देती है, लेकिन वो जब आप दीर्घकालिक रूप में म्यूचुअल फंड में या लॉन्ग टर्म में आप इन्वेस्टमेंट करें तब आपको धन प्रदान कराती है। नहीं तो अगर आप शॉर्ट टर्म में शेयर मार्केट में लगाते हैं, इंटरडे ट्रेडिंग वगैरह ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, तो उसमें ये आपको लॉस देगी। बाकी ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो ये पनौती है। मानसिक अशांति, यदि आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है तो आपको मानसिक अशांति होगी, ये बात तो है ही। तो मन अशांत रहेगा। गुरु भी जब अष्टम भाव में जाएंगे तो चतुर्थ भाव को देख करके थोड़ा वहां से राहत क्रिएट करेंगे, क्योंकि चतुर्थ भाव आपके हृदय का है। लेकिन मई मंथ तक आपके लिए मानसिक अशांति दिखाई दे ही रही है। लेकिन उसके बाद भी मैं आपके विकास में कहीं बाधा आते हुए नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि पंचमेश पंचम भाव में स्वग्रही संचरण कर रहे हैं। उपाय के तौर पर आपको गुरुवार का व्रत करना चाहिए और चाहें तो मंथ में एक बार गुरुवार के दिन आप कुछ केलों को भगवान के मंदिर में चढ़ा करके उसको वहीं के लोगों में बांट सकते हैं। ये आपके लिए अच्छा होगा। गुरु के जो गोचर से संबंधित जो बुरे परिणाम मैंने आपको कुछ बताए उसमें कमी आ जाएगी। राहु और केतु का गोचर आपके लिए ऑलरेडी अच्छा है। बस अपने आहार और व्यवहार का ध्यान दीजिए, आपकी छवि धूमिल ना हो, क्योंकि षष्ठ में राहु आपसे संभव है कि गलत खान पान की आदत आपको डलवाएं और उस गलत खान पान की आदत में नशे इत्यादि में आपके द्वारा कुछ ऐसी बातें बोल दी जाएं जिसकी वजह से समाज में आपकी छवि धूमिल हो। तो अगर आप उससे बचते हैं तो राहु केतु के गोचर काल से कोई बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है। पंचम भाव में शनि का गोचर हो रहा है, लेकिन स्वराशि के हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा आपको चिंता नहीं करनी। बस हनुमान जी की अगर आप आराधना करते रहते हैं, हनुमान जी की शरण में बने रहते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी की तीन प्रदक्षिणा यदि आप करते हैं तो शनि का पंचम भाव में गोचर भी आपके लिए श्रेष्ठ होता हुआ ही मुझे दिखाई पड़ता है। तो तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए दाम्पत्य जीवन में कुछ हद तक थोड़ी बहुत परेशानियां मई मंथ तक हैं, उसके बाद में ओवरऑल चीजें ठीक हैं। फाइनेंशियली भी यदि देखा जाए तो लाभ थोड़ा विलंबित हो रहा है, परंतु लाभ होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो प्रिय दर्शकों, ये था तुला लग्न एवं तुला राशि के जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसे रहने वाला है उसका एक राशिफल। आशा करता हूं कि तुला लग्न एवं तुला राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस वीडियो को देखते हैं और इस वीडियो से आपका कुछ लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ यदि आप इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट हैं तो आप इस वीडियो को अपने जान पहचान वालों के साथ में शेयर करिए ताकि ये राशिफल उन तक भी पहुंच सके और उसका माध्यम आप बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।